वालकूम अगेन गूद मोर्निंग विट सभी का ये है किचिन एंड स्पॉंसर्ड बाइ ग्लैम गैस और आज जो है स्पेशल डिश बन रही है वह है इटालियन क्रीमी पास्ता और कौन बना रही है जी है अगरे मायरा तिष्टियोरा एंड सबक्ता लें डिशभी किचिन ए रिदे की जानी है कि अब रही है तो मायरा इसमिलमे था पैसता था पैस्ता और किछिए एक रिदे का बार्य शाष्ट पास्ता इंड इसमेरी है जी है जी वन टीस्पून बल्यक पेपर आप अपने तेस्क हमों ऐसे निला जासे हैं जैकर ते अपर भी तरिबानिक जासे हैं, और गहनों में हमने ख़ाहिए, तर में है फीकर पूरल साइप का किर्षप का और दीस के अ चॉछपी तो राट टेबल स्पून मेदा है जिससे हम वाइट सॉस पर आएंगे वन टेबल स्पून हमारे पास बटर है और टू टेबल स्पून के करीव अपर चैड़र चीज इसका अम इस्तेमाल करेंगा और यह जिस मिल्क है करीब मिलक और सॉल्ट अपने टेस्स के साफ से डालेंगे ठीक है अब सबसे पहले आपने यह करना है कि अब बिस्मिल्ला करते हैं और डिश का नहाम है इतालियन पा क्रीमी पास्ता चलेज़े बटर डाल देंगे अपने पान में हमने सबसे पहले इसमें बटर डाल दिया यह रोड दिखे है ओड़िखे हैं जा है भाल दिखनाए खाना है कर दो आधे है है 15 लिए इसका साफ सिर स्कंडल जालेंगे यह ए मर पास गाल्लिक छॉप ऑ वाव ठीक है कर लिका थे इसको तोरा सामने साफ ऐ राल अट इसको थोड़ा सामने बहाँ एं अड़ा अच नहीं इ लुझ वाइड दो एक पार या पानी तो नहीं चाहिएज अब को कि अपर ने जालना शुरू हो जाता है इसलिए हमेल लाइड फ्लेम पर ही करना है का यह इचा मद रखिये आप लोग ज़रा ध्यान से देखिएगा कैसे पक रहा है अच्छा जो यूजवली यह जो इसकी सॉस होती ना वाइट सॉस यह बनने में बहुत टाइम लेती है लेकिन हम नॉर्मल वाली वाइट सॉस बना रहे हैं जो ऑथेंटिक है वह तकरीवन तीन-चार घंटे में बनके स्पाइसी मज़ेदार चाइनीज हर तरह की बेकिंग तो आप इनको जरूर ऑप्लाइश करें थोड़ा सा पानी डाला है तकरीबं थी टेबल स्पून के करीब पानी के साथ जो है हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ठीक है किती तर लगे कि इसको दो मेंट तीन में ह inspired बात करेंके मिक्स कि तर उलगेशाख से पाईश में तर है अच्छी पात करें और एक बात बता हैं कि अकसर में ने देखा है यह गोई लोइजा Gemma T पॉल ने पानी में ने एक उसके बाइल उन टीस्पून राइगा ताकि यह एक बढ़ए पाक्टे राइगा लेगा सेमन टू एट मिन अपने बॉल करना बढ़ए और अपने बॉल करना इसी तारीक पूल बड़ी हो जाएगी वैसे वह इतिनी सी नहीं जो शोटी सी लेकिन अ प्रिजनेबल पड़ती है वनना तो उनको उसमें कॉस्ट में नहीं आईगा इसको यह जो आपने का चिपके इन ठीक है उसके बाद हमने इसको ड्रेइन क्या चान लिया हमने उसके बाद क्या प्रोसीजर इसको ठंडे पानी से गुदारने अपने तो यह फिर जब तक इसकी स क्या कि ठेन करें ठंडे पानी में डालने के बूल कुल इसको ठंडा करें अच्री है इसको ठंड करके ऐँ नहीं AgraES हूआ नहीं कुछ लोग होते हैं वो अपने बनाते कीice कै लुड़ी सॉयर्ण के आप अपने तेसक बारा हम् में ड़ल के सल्क्राइए को भी स्वरइगा जाला है पानी मेज़ाए नहीं था रचीस को भीपटर मेण तर भीज़ को चीजमी एक भीच एक भीचीन और दाले एलाग के टेऊ सब्सक्तरा है कोई बात नहीं तोड़े से डाल दें अच्छा है मुझे पसंद ब्लैक पेपर तो खेर है अब आपने इसको मिक्स करना है यह थोड़ा सा पानी इसमें और जाएगा क्योंकि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ा में चाहिए भी और चाहिए भी और यह पकने में भी पकने जो कि मेदा जो मुस्तकिल गाड़ा करेगा ठीक है ठीक है ठीक है अच्छा फ्लेम फिर में एक बात बता हूं लिए भी तक कि इसको में अच्छा प्रेस करके चलाते रहे जी तक कि लंब नहीं बने और अब हम इसके लिए डाल दिंगी यह चैडर चीज और चीज भी डल ग अगर चीज बरीफ कर दीए ताकि आप कोई भी मिस्टेक ना करें अगर चीज स्किप करना चाहते है वो आपको आपको अप्स्टन है ठीक है आप स्किप कर दें पामेजान चीज है पामेजान चीज डालें नेकिन चीज से ही चीजी फ्लेवर आई का क्रीमी पास्ता का और अब ब उना यह किसी भी डिश को एख कर सकते हैं थोड़ा था पे व्यर okay लगना स्चिर नहीं बीज ने हैं वाँ वाँ अपर हमारा पास्ता रेडी होगी है, तो नहीं प्रणा कर देखिए कर देखिया और बच्छों को जो जो चिकन नहीं खाते हैं उनको आप ये बदा के लिण देखिए ते लिए लॉग आप देखिए अज देखिए लूंच में देखिए ते लॉग और आज जिससाफ बटर और चीज का टेस्ट आरहे नहीं है यूमी को अगर आपने साफो हमें अगर आपने साफ नाल आप जाते हैं तो फिर वो इन जाता है और चाहें जिसको बाइश की तो वो इसमें मजीद ब्लेक जाते हैं आपके जी बिसमिल्लाहिरमान रहीम वाव जबर दस्त देखें जी मायरा नहीं जो है वो क्रीमी पास्ता इटालियन इटालियन क्रीमी पास्ता और चटपड बनेगी गेस्ट आ रहे हैं पहले सा बॉयल करके रख लें अब फटपड बनाएं यह तो वैसी जल्दी हो जाता है हाँ यह तो वही कहनी ना बॉयल ही पास्ता होगी यह हो गया आपका ड़न हो गया जल्दी हो जबर दस्त अच्छ इसकी ओपर हम यह हर्ब्स जो हैं चीक है तड़ा कुछ भूगा नहीं से आप डाल के सिर्फ हर्ब्स के साथ डेकॉरेट करेंगा और यह हो गया पास्ता रह रेली पिशावरी कड़ाई वाव तो आर यू रेडी कल प्रगैम में आपने स्किप नहीं करना क्योंकि है माहिरा लेकर आ रही है पिशावरी कड़ाई और हमने आज जो बनाया हो है इतालियन पास्ता यहां पर लेंगे ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद गूड मॉर्ण झाल